जैन सातियों मैं हूँ आपका साती भुषपूर सैनिक मनो सिंग और आज की वीडियो में आपको बताऊंगा जो की अगनिवीर वाला ट्रेड है यानि की अगनिवीर भरती प्रक्रिया के तहद आने वाला जो ट्रेड है आज उस ट्रेड के बारे में आपको पूरी जानकारी दोंगा साथी after retirement benefit और in service service पूरा आपका छुट्टी सारी चीज़ पूरी detail से बताऊंगा वीडियो पूरा देखिए ताकि कहीं भी आपको कोई parts मिसना हो जाए फिर आप लोग comments करते हैं आपने after retirement नहीं बताया या इसका physical पहले होगा या return exam पहले होगा यहीं नहीं बताया फिर आप comments करते हैं तो उसके आद में reply नहीं कर बाता हूं इसलिए वीडियो पूरा देखिए आपको पूरी जानकरी मिल जाएगी साती soldier gd से आपको क्या opportunity मिलेगी in service और retirement आज की वीडियो में आपको सारी चीज़ें के लिए हो जाएंगी तो without wasting in a time let's start तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं soldier gd trade के बारे में आपको पता ही है कि soldier gd trade इंडियन आर्मी का सबसे एड्वेंजर्स ट्रेड है यानि कि जिसके की सबसे ज़्यदा challenging रोल है दिखने में जितना आसान लगता है उससे ज़्यदा कई इसमें challenging रोल आते हैं क्योंकि आपने दिखा होगा कि जब आपका सपना इंडिन आर्मी में आके पैरा सुर्ट वोस कमांडो में जाने का होता आपका सपना असंटी में जाने का होता है या आपका सपना हवास कमांडो बनने का होता है यह आपका सपना कमण crown बने का होता है इसकी प्रहार हो तो आगर आपका सपना इंडिनार में ऐस ए कमांडों बनने का है तो सबसे जो बैतर ट्रेड है कमांडों बजाने के लिए वह तापका वीडियो ने बताए कि आप सुप्रक्निकट ऑप वी तुर्ओं मैं आप एनेज्टा सकते हो लेकिन अगर बात करें एक्टिव रोल की यानिकि एक आपको टास्क मिला हो आपनों देखा होगा कि जब ताज ताज पर अटेक होगा था तो हमारी टीम गई थी यह दो हैलिक से कैसे वह ड्रॉप होई थे किस प्रकार उनने वह उप्रेशन को अंजाम दिया तो उसमें पताने जाओंगा अगर ऑफसर की बात छोड़ जिसको अपना एडवेंचर पसंद है उसका सोल्जर जीडी में मोस्ट वेलकम है बाकी जिसको पढ़ाई डॉकुमेंडिशन का सोग है वह सोल्जर क्लर्क एसकेडी मा सकता है जिसको मसिनरी इनका सोग है वह सोल्जर टेकनिकल मा सकता है बाकी जिसको सेफ का या स्टीवोट का सोग है वो सोलजर ट्रेडमेंट 10 दबास में आता है कल से आपको डेली एक दिन चोड़के एक दिन या डेली आपको इंडिन आर्मे के ट्रेट के बारे में वीडियो बनाते रहूंगा तो बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि सोलजर होगे तो और आपको जो चुट्टी मिलेगी वह मिलेगी आपको 30 देज की सालान होगी और मतलब क्या होता है यह आप इंडिन आर्में में कभी बिमार हो गए यह आपको चोट पटक लगी यह कई किसी का तो उस दौरान में क्या करते हैं जैसे तो तो बहुत ठीक होता है त कि जरुबत होती है तो उसको सिकलीब भीज़ दिया जाता है तो मैंने मैं सहाथ जहां तक सूचता हूं कि कि आपको पूरी वीडियो बनाऊंगा कि एन्वलीप क्या होती है क्यों कि आप में जा रहे हैं तो आपको सारी चीज पता और वह आपको दावे के साथ ताव सिर्फ इसी चैनल के पता चलेगा आपको क्योंकि हम फर्जी यूट्रीवर नहीं हैं जो कि फोज में कभी नोने न करलेते यह घ्रिया हम सब्सक्राइड करेटरिया कि एनिकि आप क्रेटरिया की होना चाहिँ इंडिन आर्मी की भाबी कि निले समय जो जो सम्सक्राइड क्रेटरिया रखा हुआ है क्यों टिनन्त विद् Tactile 60 में नहीं छीए और आपको परसॉं सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो यह हो गया आपका क्रेटरिया अब एस की बात करें तो यह सोल्जर जीडी के लिए इंडिन आर्मी में जो है 17.521 वही सेम इसमें भी है लेकिन कोईट की उसे साल चूट दी गी है जो कि आपको दू साल के चूट दी गी है तो इसमें जो पॉइंट फाइब टू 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 टी तरी रखा गया है जिसमें की जो आपकी डेटो बर्थ है वह होनी चाइए आपकी अक्टूबर नियानव्बर से लेकिए एक अप्रेल दो जार पांस के बीच में इसमें आपकी डेटो बर्थ होनी चाहिए फिर आप लोग कोमेंट शि सकते हैं अब बात कर लται आपका सबसे बला डाउट सर क्या इसमें एक्जाम पहले होगा मेरे बारिकल भी में पहले नहीं होगा इसमें भी सेम फौस कितर ही प्रिक लिए पहले आपका फ्लिय टेस्ट होगा आपका हाइट ना पिती जाएगी आपका डॉकुमेनिशन होगा आपका फिर enough के इंदर में कही वैणी की दोप करूं अगर आप 5 मिनटे कर 30 से लेके 5 मिनट 45 से के भीच में आएंगे तो आप आएंगे सेकिंड गुरूप में और मैं सेकिंड गुरूप में कभी नहीं जाता हूँगे आप लोग आएं जिनका सपना पैराइसप में जाने का है और उसके बाद में फिर होते हैं आपके पुल अग आपको 40 नंबर पूरे मिलेंगे अगर आप 9 पुल अप्स लगाते हैं तो आपको 33 नंबर मिलेंगे अगर आप 8 पुल अप्स लगाते हैं तो आपको 37 नंबर मिलेंगे अगर आप 7 पुल अप्स लगाते हैं तो 21 नंबर मिलेंगे 6 पुल अप लगाते हैं तो 6 नंबर मिलें आपका 9 feet ditch यानि कि आपको 9 feet का गड़ा कूदना पड़ता है ये भरती होने से पहले ही नि भरती होने के बाद हमी पूदना पड़ाईगा आपको बीपीटी के इवेंट में जल्दा आप लोगों को एक बीपीटी आर्मी का इवेंट होता है इनको लेकि भी एक एक वीडियो म बनांगा आपको बीपीडीबी क्लीयर हो जाएगी तो एक बैलन्स ओता है वह भी आपको क्लीर करना पढलता है बैलनसिंग के दोरह यह सिर्फ आपको क्यूर्ब आपकी रणिंग और आपके प्लॉस को जोड़ते हैं उसके बाद फिर होता है आपका मेडिकल और मेडिकल पार तो यह हो गया आपका अगने वीर का सेलक्शन प्रोसेस और किसे भरती प्रक्रिया कोई सब मैं आपको कामाम बता दी है अब बात कर लेते हैं कि सब्सक्राइब करना होता है अगर आपके हंडेट नंबर पूरे आते हैं और अगर आप इन पीन में आने के लिए अंतिंभू से आपका चेहन होता है तो भापस आपका एक और फिजिकल कंड़क्ट रूता है जिसमें के आपके आपगर की दोल होतीय आपके पुशम होते हैं सिटस ओतेंट चीन अब सोते हैं five meter procedure होता पाहस कर लेते हैं तो आप डेरेक्ट इंटीन आर्मी की पराuschुट रेज़्िमेंट बैंगलॉडोर में ट्रैनेंग के लिए जाते हैं और वहाँ पर अपनी बिसिक ट्रैनिग के बाद फिर सब्सक्राइब कर सकते हैं तो कोई भी दिकत नहीं होने वाली अब अगनीवीर के दुरू बहुता है तो आपका तीन साल से लेकर अधिकतम पांस साल का तो तो तूर अप डूटी का जो सर्विस टर्न ओवर है तो उसमें नहीं जा सकते हैं लेकिन फिर भी एनसी में तीन साल के लिए या उनका आने वाले टाइम पे कुछ कम हो सकता है या जो कुछ भी अपडेट आएगा वह आप लोगों क करेंगे सोल्जा टेक्निकल इन इंडियन आर्मी और अगर हम रेटर्मेंट बेनिफिट्स की बात करें सोल्जा जडी की दुरू अगर आप जाते हैं रेटर्मेंट बेनिफिट्स तो आपको पेरामिलेटरी फोर्स में आपको 10% का आरक्सन मिलता है प्लस कई स्टेट गवर आह वा जवान अगर इन फोर्स हो जाता है तो उसका सबसे बहुत होता है ट्रेनिंग का का डिसीप्लाइन का और एक एडवांस टेकनोलोजी का तो उसका बैडिविट उसे इन फोर्स में जरूर मिलेगा और इन फोर्स के तुरू आपका बशेशिस से भी उजुवल रहेग जो इंडिनार में सेलेक्ट हो गया वो सब चीज़ कर सकता है तो अपना बिल्कुल भी दिल न दुखाएं कल की वीडियों में बात करेंगे सोल्जर टेक्निकल के बारे में आप अपनी पढ़ाई के साथ में अपने स्टेट की और वेकेंसी में आप लोग अपलाई कर सकते हैं साथी सेंट्रल में आप सेंट्रल आर्मल पुलिस फोर्ट चाहें सीसेफो एससबी ओ बीसेफो इन में जाके भी आप अपने देश्ट का गोरों बढ़ा सकते हैं तो फ्रेंड्स दीजे अपने भाई को ज़दल वीडियो कैसा लगया कोमेंट्स में जरूर करें और वीडिय कीजे एकस आर्मी सोलजर को डिफेंस की सबसे सटिक और सबसे आसान बासा में जानकारी के लिए साथी बैल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे जल्द मिलें